हेलो एवरीवन, मैं हूं ललिता और आप लोगों का seven Star Kitchen पर स्वागत है।
इस वीडियो के पार्ट वन में मैंने आपको बताया था कि पानीपुरी के लिए तीखा पानी कैसे बनाएं। इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि mitha pani kaise banaye, आलू मसाला कैसे बनाएं पानीपुरी के लिए और उसके साथ ही इंस्टेंट पानीपुरी कैसे बनाई जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा।
तो mitha pani बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सौ ग्राम इमली ली थी, जिसे एक कप गर्म पानी में भिगा दिया था, वो ले लिया है। इस इमली को लगभग आधे घंटे के लिए मैंने भिगा कर ऐसे ही छोड़ दिया था। अब इस इमली को हम हाथ से मैश करके अच्छे से छन्नी में छान लेंगे ताकि जो इसका पल्प है वो निकल आए। अब हमने यहाँ पर एक पैन लिया है और इसमें हम डाल रहे हैं गुड़। तो ये सौ ग्राम गुड़ मैंने ले लिया है और इसे मोटा मोटा काट लिया है। लो फ्लेम पर अब हम गुड़ को चलाते हुए पिघला लेंगे। जैसे जैसे पैन गर्म होगा ये जो गुड़ है अपने आप ही पिघलने लगेगा। तो लगभग एक दो मिनट पकाने के बाद जो गुड़ है अब वो पिघल गया है। तो अब हमने जो इमली का पल्प तैयार किया था वो इसमें हम डाल देंगे। तो मैंने टोटल इमली जो ली थी वो सौ ग्राम ली थी, तो लगभग पचास ग्राम पल्प मैंने इसमें डाल दिया है। इमली का पल्प और गुड़ को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे इसी तरीके से चलाते हुए लगभग एक मिनट तक हम पका लेंगे। फ्लेम को हमें लो ही रखना है। इसे पकाते हुए लगभग एक मिनट मुझे हो गया है। तो अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने लगभग एक तिहाई चम्मच काला नमक लिया है, ये हम इसमें डाल देंगे। स्वाद अनुसार इसमें हम सफ़ेद नमक डालेंगे। लगभग एक चौथाई चम्मच इसमें हम डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। आधा चम्मच इसमें हम भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जो कि मैंने तीन चौथाई चम्मच लिया है। तो लाल मिर्च को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, ये तीखा नहीं होता और कलर काफ़ी अच्छा देता है। लाल मिर्च पाउडर इसमें आप अपने स्वाद अनुसार ही डालें। चटनी हमारी ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। अब हम इसे एक मिनट और पकाएंगे और उसके बाद फ्लेम को बंद कर देंगे। इसे हम बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि जो चटनी है वो तले से चिपके नहीं।
अब जितना पानी आप तैयार करना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग चटनी आप ले लें एक बोल में। तो यहाँ पे मैं मीठा पानी थोड़ा कम ही तैयार करने वाली हूँ, तो लगभग दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ पर मीठी चटनी निकाल ली है। इस चटनी को आप एक महीने तक आराम से स्टोर कर सकते हैं। एक एयर टाइट कंटेनर में रख के आप फ्रिज में रख दें और जब भी आपका मन करे आप इस चटनी को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लगभग डेढ़ गिलास पानी ले लिया है। अब चटनी और पानी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी मैंने यहाँ पर एकदम चिल्ड यूज़ किया है, आप चाहें तो इसमें आइस क्यूब्स भी डाल सकते हैं। और ऊपर से हम इसमें डालेंगे दो चम्मच बूंदी। तो ये देखिए हमारा खट्टा मीठा पानी अब रेडी हो गया है। इसे अभी हम साइड में रखते हैं। तो मीठा पानी तो हमारा अब रेडी हो गया है। तो चलिए अब आलू मसाला भी तैयार कर लेते हैं, जो कि हम पानी पूरी को सर्व करने के लिए यूज़ करते हैं। तो इसके लिए मैंने दो आलू यहाँ पर बॉयल करके मैश करके ले लिए हैं। और इसमें अब हम डाल रहे हैं एक मुट्ठी काला चना, जो कि मैंने भिगाकर बॉयल करके लिया है। ये देखिए काला चना इस तरीके से बॉयल्ड होना चाहिए कि हाथ में आते ही अच्छे से मैश हो जाए। एक इसमें मैं कटी हुई हरी मिर्च डाल रही हूँ। हरी मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार डालें। दो मैंने यहाँ पर छोटे साइज़ के प्याज काट के ले लिए हैं, ये भी हम इसमें डाल देंगे। लगभग एक तिहाई चम्मच इसमें हम डाल रहे हैं भुना हुआ जीरा पाउडर। आधा चम्मच इसमें हम लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। लाल मिर्च पाउडर आप अपने स्वाद अनुसार डालें। मैंने यहाँ पर ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है। स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे। थोड़ा सा हम इसमें चाट मसाला डालेंगे। ये मैंने लगभग एक चौथाई चम्मच लिया है। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा आलू मसाला भी अब रेडी हो गया है। तो चलिए अब पानीपुरी भी बना लेते हैं। तो पानीपुरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में तेल रखा है। तेल को मैंने एकदम अच्छा गर्म रखा है और मैंने यहाँ पर यूज़ की है रेडीमेड पानीपुरी। तो इसे हम तेल में डालेंगे। फ्लेम को हम पहले हाई रखेंगे, लेकिन जैसे ही हम पानीपुरी तेल में डालेंगे फ्लेम को हम लो कर देंगे। अगर आपको भी ये रेडीमेड पानीपुरी का लिंक चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ से जाकर बाय कर सकते हैं। तो एक बार में हम आठ से दस पानीपुरी तेल में डाल देंगे। तेल हमें ध्यान रखना है कि अच्छा गर्म होना चाहिए। और अब हम फ्लेम को पानीपुरी डालने के बाद मीडियम टू लो पर रखेंगे। ये देखिए तेल में जाते ही जो पानीपुरी है वो तुरंत फूल जाती हैं और लगभग बीस से तीस सेकंड में ये रेडी हो जाती हैं। तो इसे हम तेल से बाहर निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम बाकी की पानीपुरी भी बनाकर तैयार कर लेंगे।